हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है संतन और आप देख रहे हैं S B smart tech YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि Playstore Se कोई भी एप्लीकेशन को कैसे अपडेट करते हैं गाइज। तो अपडेट क्यों किया जाता है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो गाइज सबसे पहले मैं आप सभी को बताता हूं कि एप्लीकेशन को अपडेट क्यों करते हैं। तो गाइज जैसे आप सभी Playstore Se व्हाट्सएप एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो इंस्टॉल करने के बाद कुछ दिन यूज करते हैं यूज करते हैं उसके बाद क्या होता है कि कोई नया फीचर्स व्हाट्सएप में लॉन्च किया जाता है। तो नया फीचर्स लॉन्च किया जाता है तब आपको अपडेट कर जैसे ही करते हैं तभी वो फीचर्स आपके व्हाट्सएप पे मिलता है। तो गाइस चलिए आप अब आप सभी को बताता हूँ कि कैसे अपडेट करना है Playstore में जाकर। तो सबसे पहले Playstore ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको मेन्यू बार दिखेगा, मेन्यू बार पर आपको क्लिक करना होगा। मेन्यू बार पर क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है माई ऐप एंड गेम, इस पर आपको क्लिक करना होगा। माई ऐप एंड गेम पर जैसे ही क्लिक कर लेते हैं तो देखिए गाइज यहाँ पर अपडेट पर जाइएगा तो जो जो एप्लीकेशन आपको अपडेट मांग रहा है वो आपको अपडेट कर लेना है यहाँ से। तो जो भी एप्लीकेशन को आप अपडेट करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं फेसबुक लाइट है, वो अपडेट यहाँ पर करना है तो अपडेट पर क्लिक कर लेंगे यहाँ पर गाइज, और क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक अपडेट होना शुरू हो जाता है गाइज। इस प्रकार से आप सारा एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं, जि-, जितना भी Playstore Se आप इंस्टॉल किए हैं अपडेट कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर व्हाट्सएप भी अपडेट मांग रहा है तो इसे भी अपडेट कर लेते हैं। अपडेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अप-, अपडेट होना स्टार्ट हो जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो क्या होता है कुछ समय बाद अपडेट हो जाता है व्हाट्सएप भी। अगर गाइज अगर आपको कोई परेशानी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you.